हैलो फ्रेंट्स वेलकम टू सागर रोबडिक्स तो दोस्तो आज के वीडियो आपके लिए काफी ज़्यादा स्पेशल होने वाली है अगर आप बूढे हो बच्चे हो कोई भी हो आप इससे फर्क नहीं पड़ता और इस वीडियो के एंड स्क्रीन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा तो चलो वाईज आज की ये वीडियो जो की काफी ज़्यादा खासे उसको शुरू करते चलिए चलते सिधा स्टूडियो के अंदर तो गाईज आज हम ये जो चीज बनाने वाले आपके काफी ज़्यादा काम की है अगर आपके घर में ये चीज नहीं है तो आपका घर इसके बिना अदूरा है तो गाईज यहाँ पे मैंने सबसे पहले कॉपर की वायर ले ली तो ये जो copper की wire है ये आप पुराने relay में से या फिर toy motor जो आती है उसमें से कैसे भी ले सकते हो तो ये आपको दिख भी नहीं होगी क्योंकि काफी पतली है तो ये जो है ये copper wire का नाप यहाँ पहले आपको इसको ठीक से दिखा देता हूँ देखो मेरे हाथ में है कुछ आप ऐसा ना समझोगी मैंने कुछ भी नहीं पकड़ा है copper wire है मेरे हाथ में दोस्तों ये camera में ठीक से नहीं दिख रही है लेकिन मेरे हाथ में है आपको दिख रही होगी अब तो दोस्तो ये copper wire का नाप यहाँ पर मैंने कुछ लगबख करीब करीब 4 feet के रखा है जिससे कि इसका जो भी कुछ हम बनाने वाले हो 4 feet के करीब करीब काफी बढ़िया से work करता है आपको इसको कम जदा भी कर सकते हो लेकिन उसका क्या effect होगा ओ मैं आपको आगे बताऊंगा तो अब मैंने याप एक wire को छील लिया है तो अब इसके उपर आपको ये copper wire इस तरीके से थोड़ा सा round round करके लपेट डेना है तो दोस्तों ये हम जो भी wire इसके उपर लपेट रहे है उसका हमने insulation निकाल दिया है जो कि मैंने आपको पहले चाकू से निकालते हुए दिखाया अब यहापे में solder कर रहा हूँ तो guys यकिन मानिए आपको अभी भी नहीं पता चल रहा हुगा कि हम क्या बनाने वाले है तो आपको थोड़ी देर में ही पता चल जाएगा लेकिन मैंने जो आपको कहा कि अगर ये आपके घर में नहीं है तो आपका घर अधूरा है guys और आपको कुछ भी इसके लिए ज्यादा electronics की knowledge होने की जरूरत नहीं है लेकिन आप इसको आसान नीश से बना सकते हो और इसके बिना आपका घर अधूरा है सच में अधूरा है तो एक बार आप इस वीडियो को जरूर वाच करो भाई क्या होता है सिर्फ पाच मिनिट की तो वीडियो है एक बार देख लो पूरा और फिर आप इसको बना सकते हो तो मैंने इसके इधर उदर shrink tube डाल दी अब मैंने देखो आपको दिख रहा होगा कि नीचे का background जो है वो pink हो गया तो guys उसको मैंने pink क्यों किया क्योंकि यह सब कुछ white white था तो दिख नहीं रहा था और आपको ठीक से दिखाना मेरा फ़र्ज है इसलिए मैंने नीचे का background pink कर लिया तो इसको अब यह जो wire है उसको यहाँ पे हमें tape से चिपका देना है तो यह यकीन मानो काफी काम की चीज होने वाली है अगर आप बच्चे हो बुड़े हो यंग हो एडल्ट हो कुछ भी हो तो यह चीज आपके काफी ज्यादा काम आने वाली है तो अब यह जो copper wire था उसको आपको इस तरीके से इसके उपर und कर देना है मतलब लपेड देना है और इसका जो last end है उसको भी हम थोड़ा सा ऐसा tape लगा देंगे और यह दूसरी wire तो इसको हम यहाँ पे चिपका देंगे गाईज यह काफी interesting वीडियो है काफी ज्यादा बड़िया काम की चीज बनने जा रही है अगर आपको idea आ चुका है तो वीडियो को post करके अभी के अभी comment में बताओ कि यह क्या बन रहा है तो अब यहाँ पे मैंने ले लिया अपना aluminium foil अपना मतलब खाना वाना pack करने का aluminium foil आप यह आपके kitchen में इसको देखी रहे होगे तो भाई यह भी camera में ठीक से नई दिख रहा है भाई क्या करें यह काफी चमकीला होता है काफी ज्यादा चमक रहा है यह camera के सामने वैसे fair and lovely fair and handsome कुछ चो लगाता होगा तभी तो इतना चमक रहा है चलो भाई हम इसके बारे में क्या बात कर रहे है चलो project के उपर तो इसको मैंने यहासे इस तरीके से fold कर लिया अब इसको मैं यहासे cut कर लूँगा scissor के द्वारा क्योंकि ऐसे तो यह चाकू से भी cut हो जाता है काफी पतला होता है लेकिन इसका purpose क्या है वो आपको अभी पतल लग जाएगी तो इसको यहाँ पे आपको ऐसे रखना है और इसको यहाँ पे इस तरीके से लपेड डिना है तो एक काफी आसानी से लपेड जाता है काफी जैसे मोडते हो वैसा ही रह जाता है क्योंकि यह aluminum से बना होता है मतलब aluminum का foil है तो aluminum से ही बनेगा aluminum foil का copper से बनने वाला है तो चलो कुछ बहुत हो गया मस्ती मजाक तो इसको इस अब हमारा 10% वीडियो का हिस्सा बाकी रह गया है कुछ बड़ी बात नहीं है आपने वीडियो देख ली और मैं आपको ऐसा नहीं कहूंगा कि आपका समय बरबाद हो गया है या फिर मैं क्या कहूँ आपको भी ऐसा नहीं लगने वाला कि आपका समय बरबाद हो गया है पर मैंने दो हिट स्विंग ट्यूप का यूज किया है आप याप फाइबर स्लीव इलेक्ट्रिक टेप जो लगाना चाहिए वो लगा सकते हो उसके बाद याप मैंने माइक्रो यूएस्बी हाँ छोटा यूएस्बी माइक्रो यूएस्बी जैक ले लिया है यह आपको इलेक्ट्रोनिक शॉप के उपर काफी आसानी से पाच दस रुपे के अंदर मिल जाएगा तो इसके आपको यहापे connections कर देने तो आप connections कैसे करेंगे इसके अंदर पॉजेटिव निगेटिव नहीं है भाई आप पल्टा के red को black black को रेड जो भी color हो आपके दिल में आए वैसे आप इसको लगा सकते हो इसके अंदर कोई positive negative नहीं है तो दोस्तों अब यहाँ पे मैंने इसको गरम करके lighter से एकदम सिकुड़ा दिया है उसके बाद आपको लेना है कपड़ा आपको अच्छी quality का cotton का कपड़ा लेना है क्योंकि अगर आप terry cut का या फिर कोई वो जो पॉलिस्टर वाला आता है वो कपड़ा लेते हो तो अच्छे से वर्क नहीं कर पाएगा तो इसके बार इसको आपको इस तरीके से सिल लेना है और फिर आपको अभी थोड़ा थोड़ा आइडिया आ चुका होगा देखो मैंने इसको सील के लाया तो ऐसे तो मैं कापी अच्छा दरजी नहीं हूँ कापी अच्छा दरजी मतले हमारा कामी नहीं है हमको अच्छे से सिल लाइन नहीं आती मेरको आपको आती होगी वह क्योंकि आप काफी intelligent हो तो मैंने जैसी आती वेसे इसके उपर सिलाई कर दी है अब इसका जो extra वाला cloth है कपड़ा है उसको हम cut कर लेते कैसी के द्वारा वो तो आपको दिखी रहा होगा कि मैं कैसे cut कर रहा हूँ हमको ऐसे अच्छे से इस कपड़े की भी cutting नहीं आती वाई cutting मतलब वो cutting आपके haircut वाली cutting ना समझ लो cutting नहीं आती साब तो हम ऐसे ही जैसे आती है वेसे cut कर ले रहा हूँ आपको तो काफी अच्छे से आती होगी आप कर सकते हो हमें सिर्फ PVC pipe MDF board इनकी cutting आती है क्योंकि यह हमारा रोज का काम है अब क्या बताओ तो चलो इसको यहां से मैंने cut कर यह काफी आसानी से हो भी गया है और काफी बढ़िया तरीके से लग रहा है और एक gadget इतना काम का है आप अगर बच्छे हो तो इसको बना कि अपने दादा को परदादा को जिनको भी देना चाहते हो उनको दे सकते हो तो अब चलो इसकी testing कर लेते अब यह आपके समझ में आ power bank लगाओ या फिर mobile में OTG लगाओ कैसे भी लगाओ इसको यह आपे power देना है आपको पाच होल्ट तो यह अभी देखो मैं एक बार चेक कर लेता हूँ कि यह हीट हो रहा है या नहीं हा भई हो रहा हीट और आपको लग रहा होगा कि copper wire हीट कैसे होगा भई मैं अभी आपक से चेक करवा देता हूँ और किसी भी conductor के अंदर आप बिजली भेजते हो electricity भेजते हो तो गरम होता है यह तो आपको पता ही होगा अगर आप electronics में interested हो अगर नहीं interested हो आपको यह नहीं पता था कि copper wire भी हीट हो सकता है तो एक बार इसको try करके देखना आपको पता लग जाए था तो आपको अभी पता लग गया होगा कि सब दूर हमने heat जो है उसको distribute करने के लिए aluminum foil का यूज किया था और उसके उपर हमने कपड़ा लगा दिया जिससे कि वो foil भी खराबना हो और काफी दिन तक यह चल जाए तो आप देख सकते हो इसका temperature 38-39 के करीब चला गया है तो तो आप जो तार है उसकी लंबाई बढ़ाना अगर temperature ज्यादा करना है तो तार की लंबाई कम रखना और दोसरा पर यह है आप अगर मोटा तार ही इस्तमाल करते हो तो इसका temperature बढ़ेगा और पतला तार ही इस्तमाल करते हो तो गटेगा तो यह काफी अच्छे से यह आपक के दे सकते हो और पूरा फ्लेक्जिवले काफी अच्छे से ये वर्क कर रहा है तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपको इसकी अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई गाई